आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है, मिलिकोन की तेल बूंद विधि में चार बूंदों पर आवेश निम्नानुसार पाए गए हैं। एक दशमलव छह गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, तीन दशमलव दो गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, आठ गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम तथा छह दशमलव चार गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम। इससे क्या निष्कर्ष निकलता है? ठीक है, हम यहाँ पर देखते हैं कि जो चारों आवेश हैं हमारे पास, ठीक है, वो क्या है? एक दशमलव छः गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, ठीक है। उसके बाद क्या है हमारे पास? तीन दशमलव दो गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, ठीक है। उसके बाद क्या है? आठ गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, छः दशमलव चार गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम। ये अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, ये क्या है हमारे पास जो आवेश का मान होता है, एक आवेश का मान वो क्या है, एक दशमलव छः गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम है। ये एक इलेक्ट्रॉन का आवेश है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर तो क्या हो गया, ये किस, कि, किसका गुणज है, एक गुणित एक दशमलव छः गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम का गुणज है, ठीक है। वैसे ये दूसरा तीन दशमलव दो है, देखो ये किसका गुणज है, दो का गुणज है, ठीक है। दो गुणित एक दशमलव छः मतलब तीन दशमलव दो आएगा, तो ये क्या हो गया, दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, तो ये किसका हो गया, दो का गुणज हो गया। अब आठ गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम किसका गुणज है, पाँच का गुणज है। देखो पाँच गुणित एक दशमलव छः, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, तो वो पाँच का गुणज हो गया, ये क्या हो गया, दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम। उसी प्रकार जो छः दशमलव चार है वो किसका गुणज हो गया, चार का गुणज हो गया, चार गुणित एक दशमलव छः गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, ठीक है। तो यहाँ पर से हम देख सकते हैं कि जो हमारा महत्तम समापवर्तक है वो हमारे पास क्या आ रहा है, एक दशमलव छः गुणित दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम। सब में ये, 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 यह इसका महत्तम समाप कॉमन है ये सब में, है ना। और इसमें गुणज क्या है, एक है, दो है, पाँच है, चार है। ये देखो पूर्ण संख्या है, ठीक है, तो पूर्ण संख्या है, इसको हम एन मान लेते हैं। तो एन क्या है, गुणज हो गया। किसका गुणज हो गया, मतलब हमारे पास जितने भी आवेश हैं वो क्या है, एन ई है, ठीक है, एन ई है, तो ये इसके गुणज के रूप में है। तो हमारे पास यही निष्कर्ष निकलता है कि जो चारों आवेश मतलब चारों बूंदों के जो आवेश दिए हुए हैं वो क्या है, उनके जो मूल आवेश है वो क्या है, एक दशमलव छः है, तथा वो सभी क्या है, इस मूल आवेश के गुणज है, ठीक है। तो ये गुणज है, तो ये क्या करते हैं, क्वांटम प्रकृति की पुष्टि करते हैं। किसकी पुष्टि करते हैं, क्वांटम प्रकृति की पुष्टि करते हैं, ठीक है। यही हमारा उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।